नमस्कार मैं हुमेत और गैजर्ट फॉर यू के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है आज हम करेंगे असुस के लेटेस फोन असुस जैन फोन मैक्स प्रो एम वन का अनबॉक्सिंग और एक क्विक ओवर्व्यू साथ ही करेंगे इस फोन में ड्यूल 4G वोल्टी का टैस क क्या ये फोन सपोर्ट करता है ड्यूल 4G वोल्टी को या फिर दूसरे फोन की तरह यहां पे भी आपको एक सिम वोल्टी मिलता है और दूसरा सिम 2G यह फिर 3G नेटवर्वक पर चला जाता है तो अगर आप भी जाना चाते हैं इस फोन के बारे में ज्यादा तो बने रहे ह हमारे साथ इस वीडियो में तो यह है असे जैनफोन मैक्स प्रो का बॉक्स सबसे बएले बात करें इसकी प्राइजिंग की तो यह अविलेबल है तीन वेरिंट के साथ में 3G RAM 32GB storage जिसका प्राइज आता है 10999 4G RAM 64GB storage के साथ में जिसका प्राइज आता है 12999 इसके अलावा ए 4G RAM 64GB storage जिसका प्राइज आपको मिलेगा 14999 तो आप देख सकते हैं बॉक्स का फ्रेंट साइज जहां पे सबसे उपर आपको देखने को मिलेगा 4G वोल्टी साइट में लिखा है Zenmax Pro M1 करते हैं इसकी बैक तरफ में जहां पर लिखे है कुछ की highlight features तो चली जल्दी से देख सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा आई में नंबर और नीचे लिखा है यह कौन से कलर और वेरिंट के साथ में अवेलेबल है तो मेरे पास यह फोन अवेलेबल है 4G RAM 64GB storage के साथ में नीचे की तरफ यहां पर लिखा है 5000 बैटरी जो कि लार्ज बैटरी है यहां पर आप 686 chipset और फुल विव डिस्पले में आपको 6 इंचिस का 18-9 इसकी डिस्पेक्ट इशों के साथ में दिस्पेल मिलने वाला है तो चली कर लेते हैं इस बॉक्स को अन बॉक्स और देखते हैं कि इस फोन का परफॉर्मेंस हमें कैसा देखने को मिलता है तो यहां पे सबसे पहल जो कि आपको मिलते हैं Zenphone Max Pro के साथ में यहां में देखने को मिलता है एक यूजर गाइड साथ में पढ़ा है एक समेजब्टर टूल एक चारदर जो कि आता है 5 वाल्ट एंड 2 एम की आउटपूर्ट इटिंग के साथ में हालाग कि यह फोन सपोर्ट करता है फास चार्जिं Max Pro सबसे पहले बात करें इसके design और build quality की तो build quality काफी solid है क्योंकि यह पूरा phone मना है एक metal डिजाइन से हलांकि antenna bands आपको देखने को मिलता है इसके अलावा आपको पूरा metal university design देखने को मिलेगा लेकिन इस phone का feel काफी amazing लगता है क्योंकि काफी solid body के साथ में देखने को मिल रह और backside में आपको देखने को मिलता है dual rear camera setup और बीच में दिया गया है fingerprint sensor तो यह है इस phone का design और build quality चलिए जल्दी से कर लेते हैं इस phone का on और देखते है इस phone का performance तो चलिए जब तक यह phone setup हो जाता है हम देख लेते हैं इस phone के quick specs यह phone आपको मिलता है snapdragon 636 headset के साथ में और इस phone मे आपको मिल जाता है अगर हम बात करते हैं इस phone में display की तो यहां पे आपको मिलता है 6 inches का full hd plus IPS display जो कियाता है 18-9 screen aspect ratio के साथ में camera दिया गया है 13 plus 5 megapixel का dual rear camera setup प्लस 8 megapixel को यहां पे front camera देखने को मिल जाता है इस phone में आपको मिलता है 5000 mAh का battery और security के लिए rear side में fingerprint sensor और face unlock का option भी देखने को मिल जाता है तो आप देख सकते हैं phone हो चुका है on और यह है Asus Zenphone Max Pro का home screen सबसे अची बात यहां पे आपको देखने को मिलता है stock android का experience जो की काम कर रहा है अभी Oreo means Android के 8.0 means latest OS के साथ में तो यह काफी अची बात है कि यहां पे हमें काफी light यह देखने को मिल रहा है और कोई भी boot fear यहां पे आपको देखने को नहीं मिलेगा बात करें इस phone की display quality की तो आपको बता दे इस phone में आपको मिलता है 6 inches का full HD plus IPS display और यहां पे आपको देखने को मिलेगा full view display means इस phone में भी आपको 18-9 screen depth safe texture देखने को मिलने वाला है display quality आप इस वीडियो में देख सकते हैं काफी amazing और sharp color हमको देखने को मिल रहा है और जैसा कि Asus ने अपने event में बताया था कि इस phone का display आपको काफी bright देखने को मिलेगा तो वैसा ही हमें यहां पे देखने को मिल रहा है display के colors काफी bright और sharp आपको देखने को मिलते हैं तो display quality काफी अच्छा में देखने को मिल रहा है आज तो उसके Zenphone Max Pro का चले चलते हैं फोन की setting में और देखते हैं इस phone की और information तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहां पे आपको देखने को मिलेगा Android का 8.1 version means latest operating system के साथ में बात करें Android के security patch की तो यहां पे आपको देखने को मिल रहा है February 1st 2018 का चलते हैं इसके storage की तरफ तो आप देख सकते हैं यह phone हमारे पास available है 64GB storage के साथ में तो यहां पे आपको free space मिलने वाला है almost 53GB का means almost 10GB का data use किया गया है इसके system OS और internal applications के लिए चले चलते हैं इस phone की camera की पर तो चली ले लिए कुछ pictures और देखते हैं कि इस phone का camera quality हमें कैसा देखने को मिलता है तो यह है कुछ sample pictures जो कि हमने लिए हैं इसके rear or front camera से सबसे पहले आप देख सकते हैं यह है rear camera images images काफी clear हैं और काफी अच्छी quality images हमको यहां पे देखने को मिल रही है और अगर हम बात करते हैं इनके detailing की तो detailing पर देख सकते हैं काफी clear आपको देखने को मिलेगी और अगर हम बात करते हैं इसके portrait shots की तो यहां पर देख सकते हैं कुछ portrait shots में ली गई pictures यहां पर portrait shots काफी अच्छी से काम कर रहा है subject पर पूरा focus है और background आप दिख सकते हैं काफी अच्छी से blur होता हु मिल रही है Asus Zenfone Max Pro से अला कि इसका comparison हम करने वाले है Redmi Note 5 Pro के camera से जो कि आपको आगे आने वाली वीडियो में देखते को मिल जाएगा चलिए अब हम करने वाले हैं इस phone में dual 4G वोल्टी का test means क्या यह phone support करता है dual वोल्टी को तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने दोनों ही sim नेटवर्क के देखने को मिल जाएंगे और यहां पर दिखा देते हैं सैटिंग्स में और यहां पर हम जाते हैं नेटवर्क और इंटरनेट और यहां पर आप देख सकते हैं मोबाइल नेटवर्क जियो 4G प्लस जियो 4G मतलब दोनों ही sim काम कर रहे हैं 4G वोल्टी के लिए तो यह काफी अच्छी बात है और अगर आप फिर भी confirm करना चाते हों तो यहां पर आप देख सकते हैं यह है फर्स जियो का sim जहां पर पर किया है 2G, 3G, 4G और यह है second sim और यहां पर भी हमें देखने को मिल रहा है 2G, 3G, 4G में इस दोनों ही sim एक साथ सपोर्ट करते हैं dual 4G वोल्टी को तो यह काफी अच्छी बात है कि यहां पर हमें एक advanced feature और देखने को मिल रहा है चलिए अब चेक कर लेते हैं इस audio dock को जो कि हम को इन बॉक्स ही देखने को मिल रहा है और आसे से कहता है max box तो चलिए देख लेते हैं कि इस max box को क्या काम है तो चलिए पहले चेक करते हैं कि without audio dock इस फोन में आपको कितना loud sound देखने को मिलता है आपको कितना है तो इस audio dog की मदद से काफे loud sound हो जाता है इस phone का तो इस S-series का आप काफी अच्छे से use कर सकते हैं तो यह था unboxing और quick overview Asus के latest phone Asus Zenfone Max Pro M1 का और यहां पर हमने आपको करके दिखाया एक dual 4G voltage test means यह phone support करता है dual 4G voltage को जो की आज से पहले हमने किसी भी device में नहीं देखा है लेकिन Asus का Zenfone Max Pro यह support करता है तो यह काफे अच्छी बात है अगर आप चाते हैं एक ही phone में 2V SIM को यूज करना या फिर अगर आप चाते हैं अलग-अलग operator की 2V SIM यूज करना तो वो आप Asus के Zenfone Max Pro के साथ में यूज कर सकते हैं आज की वीडियो में हमने आपको quick impressions दिये थे आगे आने वीडियो में हम आपको इस phone का performance और बाके reviews भी देने वाले हैं तो आप बने देएगा हमेरे साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलिएगा अमीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपकी काफी सारी confusion clear हो गई होगी तो इस वीडियो को like और share करना बिल्कुल मत भूलिएगा आज का वीडियो देखने के लिए बहुत भूँत दन्यवाद अगर आपके वास है कोई सब्सक्राइब तो वहां नीचे लिख सकते हैं अगर आप चाते हैं कोई particular review इस फोन का तो वो भी आप नीचे comment section लिख सकते हैं आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद हम आप समलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में तब तक के लिए आपके दिन शुब रहें